जब हम भारत से दुबई सिर्फ तीन घंटे में जा सकते हैं तो फिर करोडो रुपे खर्च करके दुबई की सरकार अंडर वाटर ट्रेन क्यू बना रही है और इससे दुबई को क्या फायदा होने वाला है देखे ये ट्रेन दुबई से समुंदुर से होतो हुए भारत के और 2000 किलोमीटर तक का सफरते करेगी ये ट्रेन अल्ट्रा स्पीड फ्लोटिंग ट्रेन होगी जो 1000 किलोमीटर पर अवर की स्पीड से दोडेगी और सिर्फ दो घंटे में भारत से दुबई तक पहुचा देगी तो उसके अंदर दो टनल और बनाई जाएगी जिसमें एक ट कनल से दुबई तेल भेजेगा और दूसरी तरफ से भारत दुबई को नर्मदा नदी का फिरेश वाटर भेजेगा और इस ट्रेन को बनाने का असली मकसत तो ये पानी और तेल का लेंदेन ही है